Good morning students, Bhagwandas Todi college के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करते हैं। जैसा कि हम फाइलम प्रोटोजोआ के बारे में पढ़ रहे हैं और इस फाइलम के हमने जनरल कैरेक्टर्स की बात की थी लास्ट वीडियो में। आ, क्या है ये फाइलम, प्रोटोजोआ किसे कहते हैं, दूसरे जो फाइलम से ये किस तरीके से अलग है, तो इसके हमने एक कैरेक्टर्स को ब्रीफ में क्या किया था, वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था। और अब हम इसके क्लासिफिकेशन की बात करेंगे कि इनका जो क्लासिफिकेशन है किस पे बेस्ड है, किस तरीके से इन एनिमल्स को डिवाइड किया गया है और उनके क्लासिफिकेशन के जो अलग-अलग जो पॉइंट्स हैं उसमें ये जो एनिमल हैं कितनी कैटेगरीज के अंदर आते हैं, क्यों आते हैं, क्या उनके कैरेक्टर्स हैं, ये हम क्लासिफिकेशन के अंतर्गत पढ़ेंगे सारी डिटेल के अंदर, ठीक है ना। आपको पता होगा कि आपके up to the orders, orders तक जो है आ, सभी जो जंतुओं का या संघों का दिया गया है आपके कोर्स में, तो ऑर्डर्स तक हमें पढ़ाना है। तो अपन एक एक करके इसमें बात करेंगे। सबसे पहले तो अपन इसको पूरे प्रोटोजोआ संघ को किस आधार पे बांटा गया है इसके हम बात कर लेते हैं, ठीक है ना। और फिर इसका एक चार्ट फॉर्म में देख लेते हैं और फिर अपन एक एक करके सिस्टमेटिक तरीके से इसके क्लासिफिकेशन को क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। सो, आपको बता दें कि फाइलम प्रोटोजोआ का जो क्लासिफिकेशन है ये किस पे बेस्ड है, मुख्य रूप से it is based on locomotory organs. जो गमन अंग होते हैं मुख्य रूप से शरीर के ऊपर पाए जाने वाले, आपको पता है एक सिंगल कोशिका के जंतु हैं। अब ये सिंगल कोशिका के जो जंतु हैं इन पे गमन अंग भी पाए जा रहे हैं। जनरल कैरेक्टर्स में मैंने आपको बताया था कि ये गमन कैसे करेगी कोशिका, गति कैसे करेगी। तो गति करने के लिए या गमन करने के लिए इनकी बॉडी के ऊपर सीलिया पाए जा सकते हैं, फ्लैजिला पाया जा सकता है, या अमीबा के अंदर आपने देखा होगा सूडोपोडिया पाए जाते हैं। तो सूडोपोडिया के रूप में भी ये लोकोमोशन प्रदर्शित करते हैं। तो जब हम क्लासिफिकेशन को पढ़ते हैं, क्लासिफिकेशन इनको किस आधार पे डिवाइड किया गया है, वो आधार जो बेस है इनका मुख्य रूप से किस चीज़ को देखा जाता है, जो साइंटिस्ट ने डिवाइड किया उन्होंने मुख्य रूप से इन कोशिकाओं पर पाए जाने वाले गमन अंगों को देखा कि गमन अंग कौन से पाए जा रहे हैं। अगर सीलिया पाए जा रहे हैं तो उनको सीलिएटा क्लास में डाल दिया है ना, और अगर उनमें फ्लैजिला पाए जा रहे हैं तो उनको मैस्टिगोफोरा, फ्लैजिलेटा इस तरीके से बांट दिया है ना। और अमीबा का आप जानते हैं राइजोपोडा या सार्कोडिना जिसके अंदर सूडोपोडिया पाए जाते हैं, ऐसे हम डिवाइड करेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि सारा का सारा प्रोटोजोआ संघ का जो क्लासिफिकेशन है उसका मुख्य आधार जो बांटने का आधार है वो क्या है? उन पर पाई जाने वाली गमन अंग या लोकोमोटरी ऑर्गन्स। ये स्ट्रक्चर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर सीलिया भी हो सकती है, फ्लैजिला हो सकती है या सूडोपोडिया हो सकती है। चलिए अब अपन इसके आगे बात करेंगे कि किस, कितनी तरह इसमें बांटा गया है। देखिए फाइलम क्लासिक, ये जो प्रोटोजोआ संघ है, बता दूं आपको, ये जो प्रोटोजोआ संघ है, इस प्रोटोजोआ को मुख्य रूप से दो सब फाइलम में बांटा गया है। ये दो सब फाइलम कौन-कौन से हैं? प्लाज्मोडर्मा और सीलिएटा। ठीक है, प्लाज्मोडर्मा और सीलिएटा ये दोनों क्या हैं? सब फाइलम हैं प्रोटोजोआ फाइलम के। और फिर इस प्लाज्मोडर्मा को वापस से तीन क्लासेस के अंदर बांटा गया है। देखिए ये क्या चीज़ है, सब फाइलम, हम इसको क्या कह सकते हैं? प्रोटोजोआ, ये तो क्या था, फाइलम था, आपको पता है। इस संघ को दो उपसंघों के अंदर बांटा गया, प्लाज्मोडर्मा एंड सिलिएटा। प्लाज्मोडर्मा की जो हम बात कर रहे हैं, इसको वापस से तीन क्लासेस में बांटा गया। तीन क्लासेस कौन-कौन सी है? मैस्टिगोफोरा, मैस्टिगोफोरा को फ्लैजिलेटा भी कह, कह सकते हैं, फ्लैजिलेटा, ठीक है, मैस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा। और दूसरा हम मैस्टिगोफोरा फ्लैजिलेटा के अलावा राइजोपोडा या सार्कोडीना, राइजोपोडा या हम कह सकते हैं सार्कोडीना, ठीक है। और तीसरा हम इसको क्लास जो बांटा गया उसको कह सकते हैं स्पोरोजोआ। तो इस क्लास के अंदर गमन अंग नहीं पाए जाते। तो आप ये जो देख रहे हैं प्लाज्मोडर्मा को तीन क्लासेस के अंदर बांटा गया, ठीक है। ये क्लासिफिकेशन चल रहा है, आप देख रहे हैं बिल्कुल आ, कैटेगरी वाइज हम बिल्कुल इसको डिवाइड कर रहे हैं। फिर अपन इसको एक एक करके स्टडी करेंगे, प्लाज्मोडर्मा को स्टडी करेंगे, then Ciliata को स्टडी करेंगे। लेकिन पूरे अगर हम क्लासिफिकेशन को देखें, इस प्रोटोजोआ संघ को वैज्ञानिकों ने गमन अंगों के आधार पर बांटा।
दो सब फाइलम में, प्लाज्मोडर्मा एंड सीलिएटा। प्लाज्मोडर्मा वो सब फाइलम होता है जिसके अंदर गमन अंग फ्लैजिला हो सकते हैं, है ना, फ्लैजिला होते हैं तो उनको क्या कहते हैं, फ्लैजिलेटा क्लास। और अगर गमन अंग सूडोपोडिया होते हैं तब उसको हम कहते हैं राइजोपोडा या सार्कोपिडा, सार्कोडिना क्लास। और अगर गमन अंग नहीं पाए जाते तो वो क्या कहलाता है, स्पोरोजोआ। और सीलिएटा सब फाइलम में वो जंतु आते हैं जिनके अंदर गमन विशेष रूप से पाए जाने वाले बॉडी पर छोटे-छोटे असंख्य सीलिया के द्वारा गमन होता है, उसको हम कहते हैं सीलिएटा सब फाइलम। तो यहाँ आप देख रहे हैं तीन क्लासेज आपने पढ़ी। इसके बाद अपन अब सीलिएटा की बात करें तो सीलिएटा को अगर हम देखते हैं, सीलिएटा को दो उसमें बांटा गया है, सी सॉरी इसको सब फाइलम को, सीलियोफोरा को, प्लाज्मोडर्मा एंड सीलियोफोरा। सीलियोफोरा को सीलिएटा और सक्टोरिया में बांटा गया है। ये एक मिनट, सीलिएटा नहीं है, सीलियोफोरा है, सीलियोफोरा, ठीक है। इसको दो उसमें बांटा गया है, सीलिएटा एंड सक्टोरिया के अंदर। जैसे यहाँ बांटा है वैसे ही हम इसको और आगे बांटेंगे तो अपन इस तरीके से इसको दो क्लासेस में बांट सकते हैं, सीलिएटा एंड सक्टोरिया, ठीक है। तो ये सीलिएटा सक्टोरिया आप देख रहे हैं, ये दोनों क्या हैं, इसकी क्लासेस हैं, सीलियोफोरा सब फाइलम की क्लासेस हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे जो जनरली एक अपन बात कर रहे हैं पूरे क्लासिफिकेशन की, तो इसमें क्या-क्या निकल करके आ रहा है प्लाज्मोडर्मा के अंदर क्या हो सकता है। प्लाज्मोडर्मा के अंदर हमने बताया कि प्लाज्मोडर्मा कौन से सब फाइलम के जंतु हैं, ये इसके अंदर, अ, जो, अ, गमन अंग होते हैं ये फ्लैजिला हो सकते हैं, और या क्या हो सकते हैं, सूडोपोडिया हो सकते हैं, या गमन अंग एब्सेंट होते हैं। अब इसी तरीके से हम इसमें जो है ये इनके कैरेक्टर्स की अब अपन बारी-बारी से क्या करते हैं, बात करते हैं, और ऑर्डर्स जो हम होंगे इसके बाद में अपन ऑर्डर्स डिटेल के अंदर पढ़ लेंगे। लेकिन यहाँ तक हमें इसका एक बार ये क्लासेस तक जो है मैं आपको इनके कैरेक्टर बता देता हूँ। तो अपन सबसे पहले, अ, प्लाज्मोडर्मा के क्लासेस के बारे में बात करेंगे, उनके कैरेक्टर की बात करेंगे, और उसके बाद अपन सीलियोफोरा के कैरेक्टर्स की बात करेंगे। सो अपन स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर देखिए, इसमें हम एक एक करके अपन इसमें लेते हैं। सबसे पहले अपन प्लाज्मोडर्मा के कैरेक्टर देख लेते हैं और प्लाज्मोडर्मा के कैरेक्टर के बाद फिर हम सीलियोफोरा के कैरेक्टर्स की बात करेंगे। चलिए अपन सबसे पहले लेते हैं सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा। ठीक है, सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा के सबसे पहले अपन कैरेक्टर्स की स्टडी करेंगे, बात करेंगे। तो इसमें हम कह सकते हैं, अ, क्या है इसकी विशेषता, लोकोमोशन बाय, जैसा अभी बताया मैंने आपको, फ्लैजिला से हो सकता है लोकोमोशन, या फ्लैजिला के अलावा किसके द्वारा हो सकता है, स्यूडोपोडिया के द्वारा हो सकता है लोकोमोशन। इस सब फाइलम को प्लाज्मोडर्मा की विशेषता ये है कि इसमें जो गमन अंग होते हैं वो या तो फ्लैजिला हो सकते हैं या सूडोपोडिया हो सकते हैं, और मे बी एब्सेंट, और एब्सेंट भी हो सकते हैं। तो ये अपन इसको क्या कहेंगे, प्लाज्मोडर्मा कहेंगे। और इसमें बात करें तो न्यूक्लियस कैसा होता है, न्यूक्लियस वन और मैनी, न्यूक्लियस एक या अनेक हो सकते हैं, न्यूक्लियस वन और मैनी, अनेक भी हो सकते हैं, एक भी न्यूक्लियस इसमें पाया जा सकता है। Sexual reproduction by complete fusion of gamete, sexual reproduction और एसेक्सुअल दोनों पाए जाते हैं। Asexual reproduction by binary fission, budding और मल्टीप्लिकेशन के द्वारा भी हो सकता है। जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है प्लाज्मोडर्मा सब फाइलम के सदस्यों में, और वो कंप्लीट फ्यूजन ऑफ गैमेट्स के द्वारा संपन्न होता है। Sexual reproduction by complete fusion of gametes, जिसको हम क्या कह सकते हैं, सिनगैमी। ठीक है, अब और क्या हो सकता है प्लाज्मो, इसकी क्लास हम बात कर रहे हैं इसकी प्लाज्मोडर्मा की, और क्या हो सकता है इसमें लाइफ साइकिल के, लाइफ साइकिल के अंदर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन भी पाया जाता है। ये सॉइल, फ्रेश वाटर और साल्ट वाटर तीनों के अंदर ये पाए जा सकते हैं ये जंतु। इसकी बात करें, these animals are found in, these animals are found in fresh water, soil and marine water. ठीक है, ये जो जंतु होते हैं प्लाज्मोडर्मा सब फाइलम के जो भी सदस्य हैं ये, आ, मिट्टी के अंदर भी पाए जा सकते हैं, फ्रेश वाटर यानी कि स-, साफ पानी में भी पाए जा सकते हैं जिसके अंदर की, आ, साल्ट की कंसंट्रेशन कम होती है। दूसरा मैरीन वाटर के अंदर भी ये पाए जा सकते हैं। ठीक है ना, इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जो जंतु है सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा के अपन कैरेक्टर देख रहे हैं, और सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा के बाद अब प्लाज्मोडर्मा में आने वाले जो तीनों, आ, जो हैं हम उसकी अब, आ, नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे कि सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा में जो तीन मैंने आपको बताए हैं, फ्लैजिलेटा क्लास, राइजोपोडा क्लास और साथ में तीसरी क्लास कौन सी बताई थी, सार्कोटीना, तीनों के हम कैरेक्टर की बात करेंगे तो हमारा सब फाइलम प्लाज्मोडर्मा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो जैसा हम पढ़ रहे हैं इसमें फिर हम आगे का जो प्ला-, प्लाज्मोडर्मा की अपन बात कर रहे हैं, प्लाज्मोडर्मा सब फाइलम में हमने अभी देखा कि इसके जो जनरल कैरेक्टर हैं किस तरीके से, अ, अब जनरल कैरेक्टर की बात करने के बाद अब अपन प्लाज्मोडर्मा को तीन, अ, क्लासेस के अंदर डिवाइड करते हैं। पहली क्लास कौन सी है, मैस्टिगोफोरा, या जिसको हम फ्लैजिलेटा क्लास भी कह सकते हैं। दूसरा नाम क्या है, फ्लैजिलेटा, because locomotion किसके द्वारा होता है, फ्लैजिला के द्वारा होता है। ठीक है, तो इसके कैरेक्टर की अपन बात करेंगे। और मैस्टिगोफोरा के बाद दूसरी कौन सी क्लास आती है, राइजोपोडा। अगर अपन चार्ट देखेंगे तो पहले अपन मैंने आपको बताया था कि क्ला-, पर्टिकुलर क्लासेस तक अपन इसके, आ, जो जनरल कैरेक्टर हैं वो पढ़ लेते हैं, then अपन इसके ऑर्डर्स की बात करेंगे। तो अपन क्लासिफिकेशन में अपनी पहली क्लास चल रही है क्लास मैस्टिगोफोरा। इसके जनरल कैरेक्टर की बात करें तो जनरल कैरेक्टर में हम सबसे पहले क्या कह सकते हैं कि लोकोमोशन जो इसका आधार है, लोकोमोशन बाय लोकोमोशन किसके द्वारा हो रहा है? फ्लैजिला के द्वारा हो रहा है। लोकोमोशन बाय फ्लैजिला, गमन अंग क्या पाए जा रहे हैं? मुख्य रूप से फ्लैजिला पाए जा रहे हैं, इसलिए इसको क्लास को क्या कहा जाता है? फ्लैजिलेटा भी कहा जाता है। Locomotion by flaggi, flagella, so also known as Flagellata class. Flagella आप जानते हैं कि लंबे होते हैं साइज के अंदर सीलिया से, और ये या तो सिंगल पाए जा सकते हैं या इनकी संख्या एक से अधिक हो सकती है, लेकिन जो सीलिया होते हैं वो संख्या में बहुत ही ज़्यादा पाए जाते हैं। तो लोकोमोशन बाय फ्लैजिला ये इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। मैस्टिगोफोरा क्लास के और दूसरे अलग कैरेक्टर और क्या हो सकते हैं, इनके अंदर शरीर कैसा होता है? कांस्टेंट बॉडी फॉर्म होती है। Protozoa body are distinct shape, ठीक है, शरीर का आकार निश्चित होता है क्योंकि शरीर चारों तरफ से पेलिकल मेम्ब्रेन से ढका रहता है। अमीबा की तरह नेकेड नहीं होता। अमीबा कैसा होता है? अनियमित आकार का होता है, लेकिन ये अनियमित आकार के नहीं होते, इनका आकार निश्चित होता है। गोल है तो गोल है, सिलेंड्रिकल है, बेलनाकार है तो बेलनाकार है। ठीक है, समझ गए मेरी बात? तो हम कह सकते हैं कि शरीर इसका कैसा होता है? डिस्टिंक्ट शेप, यानी विशिष्ट शेप वाला होता है, अनियमित आकार का नहीं होता। तो हम कह सकते हैं body are distinct shape because of, because of true pellicle membrane. वास्तविक जो पेलिकल मेम्ब्रेन इनके ऊपर पाई जाती है, जिसकी वजह से इनके शरीर का आकार निश्चित होता है। और बात करें तो और इसमें, अ, क्या जनरल कैरेक्टर होंगे मैस्टिगोफोरा के? लोकोमोशन हमने बता ही दिया, फ्लैजिला के द्वारा होता है। और बॉडी इसकी किस किस के द्वारा कवर हो सकती है? इलास्टिकल पेलिकल के द्वारा भी हो सकती है, है ना, और सिलिका और सेलुलोज के शेल के द्वारा भी कवर्ड हो सकती है। तो हम कह सकते हैं body are distinct shape because of true pellicle membrane, body also covered by shell of cellulose and silica. ठीक है, सेलुलोज और सिलिका के बने हुए, आ, उसके, आ, कवच के द्वारा भी इनका शरीर क्या होता है, ढका हुआ रहता है। ठीक है, और वैसे मुख्य रूप से क्या होता है, पेलिकल मेम्ब्रेन से ढका हुआ पाया जाता है, लेकिन वो सेलुलोज और इससे भी ढका हुआ पाया जा सकता है। अब बात करें तो साइटोप्लाज्म जो होता है इनका, वो किस तरीका होता है, डिफ्रेंशिएट होता है।
और न्यूक्लियस is generally single, ठीक है। रिप्रोडक्शन बाय लॉन्गिट्यूडनल फिजन, ये फ्री लिविंग पैरासाइट होते हैं। कैसे होते हैं? Free living parasites, free living parasites होते हैं। सॉलिटरी फ्री लिविंग पैरासाइट होते हैं। सॉलिटरी यानी कि एकल रूप में पाए जाते हैं, सिंगल रूप में सॉलिटरी हो सकते हैं, कॉलोनियल भी हो सकते हैं, ठीक है। और कुछ इसकी प्रजातियां होती हैं जो कि पिगमेंटेड होती हैं, ठीक है, जैसे कि यूग्लिना। और हम बात करें तो इसमें देखिए मुख्य रूप से अभी बताया आपको कि न्यूक्लियस कैसा होगा इसका, फ्री लिविंग पैरासाइट हैं, सॉलिटरी कॉलोनियल भी हो सकते हैं, सॉलिटरी और कॉलोनियल, कॉलोनी बना करके भी रह सकते हैं। और बात करें तो जैसा मैंने कहा कि केंद्रक कैसा होता है इनका, न्यूक्लियस मोस्टली सिंगल, ये केंद्रक एक ही पाया जाता है, जबकि आप आगे पढ़ेंगे हम उसमें पैरामीशियम के अंदर देखेंगे आप सीलिएटा जो क्लास आएगी सीलिएटा सीलियोफोरा के अंदर, वहाँ आप देखेंगे दो दो केंद्रक होते हैं जैसा पैरामीशियम, लेकिन इन जंतुओं के अंदर मैस्टिगोफोरा क्लास के जंतुओं में केंद्रक सिंगल ही पाया जाएगा। और, और क्या कैरेक्टर अपन इसमें देख सकते हैं, जैसा भी मैंने बताया आपको कि इसकी कुछ फॉर्म्स होती हैं या कुछ जो इसकी अवस्थाएं होती हैं वो कैसी होती हैं, पिगमेंटेड होती हैं, और वो प्रोटोजोआ के और एल्गी के दोनों कैरेक्टर शो करती है। तो हम कह सकते हैं some forms are, some forms are pigmented, वर्णक पाया जाता है इसमें, है ना, क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसकी वजह से ये प्रोटोजोआ के और एल्गी के दोनों कैरेक्टर शो करते हैं। Some forms are pigmented and exhibits protozoa plus algae character, ठीक है, प्रोटोजोआ और एल्गी दोनों के कैरेक्टर शो करते हैं। अब अगर हम बात करें, इसके एक दो पॉइंट और रह गए, इसके बाद अपन नेक्स्ट इसकी क्लास की बात करेंगे, लेकिन पहले ये अपन देख लेते हैं, इसको पूरा पढ़ लेते हैं। इसमें रिप्रोडक्शन कैसे होगा, रिप्रोडक्शन जो मैंने बताया आपको एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों प्रकार से हो सकता है। लाइफ साइकिल में भी सिंगल और डाइमॉर्फिक, ठीक है, कैसा हो सकता है लाइफ साइकिल में भी सिंपल और डाइमॉर्फिक और पॉलीमॉर्फिक।
Life cycle may be dimorphic and polymorphic, मतलब कि ये सिंगल रूप में भी पाए जा सकते हैं, द्विरूप में, दो रूपों में भी पाए जाते हैं, तब डाइमॉर्फिक फॉर्म कहते हैं। और जब एक से अधिक रूपों में पाए जाते हैं, दो से अधिक, तब अपन इसको क्या कह सकते हैं, पॉलीमॉर्फिक फॉर्म के रूप में भी ये पाए जा सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हमने देखा क्लासिफिकेशन पार्ट से हमने बात की कि प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन किस पे बेस है, फिर हमने इसकी क्लासेस तक एक चार्ट के रूप में देखा, और अपन फिर अब इसको पर्टिकुलर एक एक क्लास के जो अपन कैरेक्टर्स की बात करते हुए चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, पूरे क्लासिफिकेशन को अपन स्टडी करेंगे। इसके बाद मैं मैस्टिगोफोरा के बाद दूसरी क्लास लूँगा, जो हमारी सी इसमें प्लाज्मोडर्मा सब फाइलम में जो दो और बची हुई हैं, उन दोनों के कैरेक्टर अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे। So thank you all of you.